Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, खूबसूरत चेहरा हम सबको अच्छा लगता है, हम सब चाहते हैं हमारा चेहरा चमकता दमकता सुंदर सा हो, परंतु हमारे स्किन में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो ही जाती है, चाहे पिंपल्स के निशान, चाहे एक्ने के दाग, चाहे हमारे चेहरे पर हो जाती हैं झाइयाँ, Pigmentation. तो झाइयाँ Pigmentation को दूर करने का, चेहरे के दाग धब्बों को हटाने का बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हमारे चेहरे पर जो Pigmentation है, झाइयाँ हैं दोस्तों, कोई हेल्थ इशू नहीं है कि हमें कोई ये बीमारी है, परंतु सुंदरता की दृष्टि से दिखने में अच्छा नहीं लगता है और हमें भी खुद को हमारा कॉन्फिडेंस कम होने लगता है। तो आज जो रेमेडी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, यह आपके Pigmentation को जड़ से समाप्त करेगा। चेहरे पर यदि फोड़े फुंसी के निशान है दोस्तों तो वह दूर होंगे और चेहरे की स्किन का रंग साफ होगा, चेहरे पर बढ़िया चमक आएगी। तो इस रेमेडी के लिए आपको लेना है जायफल। जायफल जिसे Nutmeg भी कहा जाता है, हम लोग खाने में इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। कई मीठी चीज़ों में जायफल का पाउडर डाला जाता है। बहुत ही ज़्यादा इसमें विटामिन, मिनरल, पोषक तत्वों का भंडार होता है जायफल। एक चुटकी जायफल भी काफ़ी होता है दोस्तों। बहुत कम क्वांटिटी का इस्तेमाल किया जाता है। दिखने में सुपारी होती ना, सुपारी के जैसा दिखता है, परंतु बहुत कड़ा नहीं होता, सॉफ्ट होता है। आप देख सकते हैं मैंने एक जायफल को हल्का सा क्रश किया तो तुरंत ही फूट गया। बहुत आसानी से आप इसका पाउडर बना सकते हैं। जायफल का पाउडर का इस्तेमाल करना है आपको Pigmentation को दूर करने के लिए। जायफल का पाउडर आप कई तरीके से बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने जायफल को कूटा, हल्का सा क्रश किया, वो पाउडर फॉर्म में आने लगा है। आप चाहें तो थोड़ा सा और भी इसे पीस लें, बहुत अच्छा पाउडर बन जाता है। तो एक तरीका तो मैंने आपको ये बता दिया जायफल का पाउडर बनाने का। जायफल जो होता है दोस्तों, हमारे चेहरे की चमक को बढ़ाता है, हमारे स्किन में अच्छा टाइट करता है हमारे स्किन को, जो कई बार हमारे त्वचा ढीली पड़ जाती है उसमें कसाव लाता है। चेहरे पर जो फाइन लाइंस हैं उसे दूर करता है और चेहरे पर जो पिंपल्स एक्ने के निशान हैं उसे खत्म करता है। तो जायफल का पाउडर बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे अब आपको मिक्स करना है दूध में। जी हाँ दोस्तों, जब हम जायफल और दूध को मिलाकर छोड़ देते हैं, पाँच सात मिनट छोड़ दें ताकि जायफल दूध में अच्छी तरह से फूल जाए, सोख हो जाए। उसके बाद इस पेस्ट को, इस फेस पैक को आपको अपने चेहरे पर लगाना है। सारी चीज़ें बताऊंगी कैसे लगाना है, कब लगाना है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो जायफल का पाउडर ये जो हमारा तैयार है दोस्तों, वैसे Pigmentation का, झाइयों का क्या कारण है? सबसे पहला है हार्मोनल चेंजेस। कई बार प्रेगनेंसी में हो जाता है, कई बार मेनोपॉज के बाद भी हो जाता है ये। इसका कारण है हमारे शरीर में जब मेलेनिन का स्तर बढ़ जाता है तो मेलेनिन बढ़कर एक जगह पर इकट्ठा होने लग जाता है और Pigmentation शुरू हो जाता है। तो जब भी तेज़ धूप में जाएं, अपने चेहरे को थोड़ा सा कवर करके जाएं, ज़्यादा अच्छा है।
नींद की कमी के कारण भी ये काले घेरे जो आंखों के चारों तरफ हो जाते हैं, ये भी हो जाते हैं। तो डार्क स्पॉट की जो प्रॉब्लम है, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, वह भी दूर होती है जायफल का पाउडर और कच्चे दूध का इस्तेमाल करने से। यदि कच्चा दूध नहीं है तो आप उबाल कर ठंडा किया हुआ दूध भी ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर Pigmentation झाइयों की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा फोड़े फुंसी हो रहे हैं, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, चेहरे को थोड़ा कवर करके रखें, धूप में जाएं खासकर, और थोड़ा सा चेहरे की सफाई का भी ध्यान रखें आप लोग। और साथ ही साथ दोस्तों, Pigmentation जो है ये इसी समय ज़्यादा होता है, जिन्हें पीसीओडी की प्रॉब्लम होती है उन्हें भी थोड़ा सा ये चांसेस रहते हैं होने के, थायराइड वालों को रहते हैं, और कई लोगों को डिलीवरी के बाद भी हो जाता है ये चीज़ें। तो जायफल को आप का पाउडर आप इस तरह से भी बना सकते हो, किसी भी ग्रेटर की मदद से, कद्दूकस होता है ना जिसे हम लोग अदरक कीसते हैं, बस उससे भी आप किसेंगे ना, ये बहुत अच्छी तरह से पाउडर फॉर्म में बन जाता है। तो कूट कर बनाएं इसका पाउडर या कद्दूकस करके भी पाउडर बना सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ लिया है दूध, तो दोनों में से जैसा भी दूध है आप ले सकते हैं। अब इस दूध में जायफल का पाउडर आपको डालना है। ये देखिए, मैं आपको थोड़ा सा और कद्दूकस करके दिखा रही हूँ कि बहुत आसानी से ये किस जाता है। और इसे लगाना है आपको दोस्तों, कम से कम आप सप्ताह में चार से पाँच बार लगाएं। आप इसे रेगुलर भी लगा लगा के देखें आप, पंद्रह दिन में आपको अंतर महसूस होगा कि आपकी जो झाइयाँ हैं, Pigmentation की जो प्रॉब्लम है, बिल्कुल जड़ से समाप्त हो गई। हमारे यहाँ तो जब बच्चे छोटे होते हैं ना दोस्तों, जिन्हें सर्दी खांसी हो जाती है, ये चौकी देख रहे हैं, पत्थर की चौकी होती है ये, तो इसमें क्या करते हैं, एक चम्मच दूध डालते हैं और जायफल को इस तरह से घीसते हैं। ये देखिए, थोड़ी देर में दो चार बार आप घिसेंगे ना तो जायफल का थोड़ा गाढ़ा सा पेस्ट आ जाएगा। एक उंगली में एक चुटकी यदि बच्चे को चटा दिया जाए, बच्चे को कितनी भी ज़्यादा सर्दी खांसी कफ है, छोटा बच्चा, क्योंकि छोटा बच्चा अलग से खा नहीं पाएगा, तो छोटे बच्चे को इससे उंगलियों से चटा दिया जाता है। चार पाँच महीने का, छः महीने का बच्चा है, सिर्फ एक बार उंगली से आप चटा दें, पुरानी से पुरानी जो सर्दी खांसी होगी ना, छाती में कफ जम गया है, बलगम जम गया है छोटे बच्चे को, खासकर सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा हो जाता है बच्चों को, बिल्कुल ठीक हो जाता है दोस्तों। ये ये देखिए, जैसे मैंने आपको उंगली में दिखाया, केवल एक बार चटाना है आपको छोटे बच्चे को, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग होता है। जायफल का दूध पीने से थोड़ी नींद आती है, अच्छी गहरी नींद आती है। बहुत से लोग तो सर्दियों के मौसम में जायफल को कद्दूकस करके चुटकी भर दूध में डालकर पीते हैं। सर्दी खांसी कफ से आराम मिलता है जायफल का सेवन करने से। विंटर सीजन में थोड़ा गर्म तासीर होती है, इसीलिए तो ठंड में लेते हैं इसे। बच्चों को आप उंगली से ऐसे दूध में घिस के चटा दें, आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो अब देखते हैं हमें इसे चेहरे पर कैसे लगाना है। तो एक चम्मच के करीब जायफल का पाउडर लें। बाकी जो जायफल का पाउडर मैंने कूट कर रखा है, ग्रेट करके रखा है। इसे एक डिब्बी में आपको स्टोर कर लेना है। आप भी स्टोर कर लें ज़्यादा बनाकर, ताकि रोज़ रोज़ आपको कद्दूकस ना करना पड़े। रोज़ टाइम है तो रोज़ भी कर सकते हैं। अब इसमें आपको डालना एक बड़ा चम्मच दूध। दूध आप अंदाज से डालें, कम लगे तो दो चार ड्रॉप और भी डाल सकते हैं। पहले मिक्स कर लें, बहुत पतला पेस्ट नहीं चाहिए हमें। आप ये देखिए, मैं इस तरह से मिक्स करती जा रही हूँ। इसे आपको अपने चेहरे पर मालिश करते हुए लगाना, ऐसा नहीं कि सिर्फ इस पेस्ट को लगा देना, आपको अपने चेहरे पर हल्की हल्के मसाज करना, मसाज करते हुए आप इसे लगाएं। लगाकर कम से कम 15 मिनट तक आप इसे चेहरे पर छोड़ दें। 15 मिनट के बाद आप अपने चेहरे को धो लें। आपको खुद को चेहरे पर इतनी अच्छी चमक लगेगी, आपके स्किन में बहुत अच्छा कसाव आएगा, चेहरे के रिंकल्स ख़त्म होंगे। साथ ही साथ ये जो जायफल का पेस्ट होता है एंटी एजिंग होता है, हमारे चेहरे पर उम्र का पता ही नहीं चलता। लंबे समय तक यदि जमा बने रहना चाहते हैं तो इस पैक को ज़रूर लगाएं, बहुत फ़ायदेमंद है। तो थोड़ी देर मैंने जायफल के पाउडर को इस तरह से दूध में छोड़ दिया है, थोड़ा फूल चुका है और अब इसे आपको लगाना है। जो गर्ल्स हैं दोस्तों, खासकर उन्हें पिंपल्स एक्ने के निशान बहुत हो जाते हैं गाल पर और दिखने में ख़राब लगते हैं, तो वे भी इसे ज़रूर लगाएं। जिन्हें Pigmentation है वे भी लगाएं, गर्ल्स भी इसे लगाएं, बॉयज़ भी इसे लगा सकते हैं जिन्हें झाइयों की परेशानी है या मुहासे के निशान हैं। और हल्का सा मसाज ज़रूर करें। आप चाहें तो अपने चेहरे पर रिंकल्स को दूर करने, Pigmentation को दूर करने, पूरे चेहरे पर भी आप इस पैक को लगाएं, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। और फिर उसके बाद 15 मिनट बाद आप अपने चेहरे को धो सकते हैं दोस्तों। ये बहुत ही बढ़िया रेमेडी है दोस्तों। और जायफल जो होता है गुणों का भंडार है। आयुर्वेद में भी जायफल का बहुत ज़्यादा महत्व है। विटामिन और मिनरल से भरा हुआ है। 100% आपको रिजल्ट मिलेगा। कुछ दिन आप इसे कंटिन्यू रखें। किसी भी रेमेडी को वर्क करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। आप 15 दिन तक इसे कंटिन्यू रखें, आपकी पुरानी से पुरानी झाइयाँ हैं ना, मुहासे के दाग निशान जो भी होंगे आपके, वो बिल्कुल ही दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।